प्लीज आप हमारे हिंडी किट स्टोरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिससे चैनल पर डाली गई वीडियोज को आप सबसे पहले सुन पाएं और अगर आपको ये कहानिया अच्छी लगे तो उन्हें लाइक और शेर करना ना भूले हेलो बच्चों कैसे हो आप सब आज हम आपके लिए एक और नई कहानी लेके आए हैं जिसका शिर्षक है हन्स और कच्छुआ एक गाओं के पास घने जंगल के आसपास एक बहुत बड़ा तलाब था वैसे तो उस तलाब में बहुत सारे जीव जन्तू पक्षिय त्यादी रहा करते थे लेकिन उनी में से दो हन्सों और एक कच्छुए की दोस्ती बहुत दूर दूर तक मश्वूर थी सभी कहते थे अरे यह दो हन्स और कच्छुए तो बहुत मस्ती में खिरा करते हैं बहुत पुरानी सालों की दोस्ती है इनकी और सभी उनकी दोस्ती को बहुत अच्छे से जाना करते थे अब एक समय ऐसा आया जब ग्रिश्म रितू पड़ी बहुत अधिक गर्मी हो गई और गर्मी पड़ने के कारण वहां का तलाप सूखने लगा उसमें पानी धीरे धीरे कम होने लगा अब उन हनसों को तो मालूम था कि यहां बहुत अधिक समय नहीं रहा जा सकता हमें कहीं और चलना चाहिए कहीं और रैन बसेरा बनाना चाहिए नहीं तो हम ज्यादा दिन तक नहीं टिक पाएंगे और हमारी मित्यू निश्यत है अब उन्होंने अपने दोस्त कचुए को कहा देखो कचुए भाई हम लोग यहां ज्यादा दिन तक नहीं टिक पाएंगे इसलिए हमें कहीं और सराय बनानी चाहिए अब कचुए ने कहा देखो मित्रों तुम लोग तो आकाश में दूर दूर तक उड़ सकते हो लेकिन मुझ जैसा धीमी चाल चलने वाला प्राणी कैसे एतनी दूर का सपर तै करेगा और मैं कैसे वहां पहुँच पाऊंगा और यहां तुम्हें भूख प्यास से अकेला ही मर जाऊंगा अब हंसो ने कहा देखो मित्र हम तुम्हें या अकेला छोड़ कर तो जाने वाले है नहीं किसी ना किसी तरह हम तुम्हें अपने साथ ही लेकर जाएंगे बच्चों तुम्हें ये मालुम होगा कि वह कच्चुआ बहुत ही चपड़ चपड़ करता था बहुत अधिक बातूनी था वह कच्चुआ हर समय बाते करता रहता था और वह दोनों हंस बहुत ही सीधे साधे थे और चुप रहा करते थे अब उन हंसों ने उस कच्चुए के कहा कि हम तुम्हें अपने साथ तो ले चलेंगे लेकिन तुम्हें हम दोनों की एक बात माननी पड़ेगी कच्चुए ने कहा हां मित्रों मैं तुम्हारी बात जरूर मानूंगा उन्होंने कहा देखो तुम्हें पूरे रास्ते चुप रहना है बस एक छोटी सी यही बात तुम्हें हमारी माननी है तो कच्चुए को यह बात समझ में नहीं आ रही थी कि तुम मुझे अपने साथ भी ले चलोगे और मुझे चुप भी रहना है ऐसा कौन सा तरीका है जिससे तुम मुझे इतनी दूर ले जाओगे और मुझे चुपचाप चलना है अब हनसो ने कचुए को समझाया और कहा देखो मित्र हम तुम्हारे लिए ये पेड़ की टहनी तोड़ कर लाएं है और यह बहुत ही मजबूत है हम दोनों सीरों से यह टहनी पकड़ लेंगे और तुम इसे बीच में से मुझे से पकड़ लेना लेकिन तुम्हे बस अपना मुझ बंद रखना है जिसके कारण तुम्हे इसे पकड़ कर रहने में सुविधा रहेगी अब कच्चुआ तो शुरू से ही था बातूनी चुप रहना तो उसने सीखा ही नहीं था बोला ठीक है मैं तुम्हारी बात अवश्य मानूगा और मैं चुप चाप ही रहूँगा अब वह दिन भी नजदीक आ गया जब हंसों ने दूसरी और उड़कर जाना था अब वह उस तहनी को लेकर आये और दोनों सीरों से उन्होंने अपने पैरों से उसे पकड़ लिया और कच्चुए को कहा कि तुम अपने मुँ से इस तहनी को पकड़ लो अब कच्चुए ने भी यही किया और वह आसानी से उस तहनी को लेकर अकाश में उनने लगे और कचुवा भी बड़ी आसानी से उसे मूह से दबोच कर आकाश में उड़ने लगा उसे तो आकाश में पहली बार ऐसे उड़ता देखकर कुद ही अचमबा हो रहा था कि वहा कितना सुन्दर दिखती है ये धर्ती उपर से तो आकाश और धर्ती बहुत अचीब लगती है कितनी बड़ी धर्ती है हमारी अब यह क्या जब कुछ लोगों ने गाउं की लोगों ने उन्हें ऐसे उड़ते हुए देखा वह तो अचमबित हो उठे और बोले अरे अरे आकाश में देखो दो हंस एक कचुए को उड़ा कर लेकर जा रहे है बड़ा अचमबित द्रिश्य है यह तो अब सभी देखने लगे और हसने लगे अब यह सब कुछ जब कचुए ने देखा तो उसने नीचे मूँ करके हंसो को बोलना चाहा देखो हंसो यह लोग मुझ पर हस रही है अब यह क्या जैसे ही कचुए ने कुछ बोलने के लिए मूँ खोला कचुए तो धीरे धीरे धर्ती पर आ गया और नीचे गिरते ही उस कचुए की मृत्य हो गई और वे उसके मित्र दो हंस उसे बचा भी नहीं पाए और बस वे तो अफसोस करके ही रहे गए देखा बच्चो वे कचुए उन हंसों से अपने आपको ज़्यादा समझदार और चेतुर समझदा था उसे लगता था वे तो आसानी से इतना लंबा सफर तै कर पाएगा और बेचारा वे है सफर ना तै करके उसकी मृत्यू हो गई